हेलो दोस्तो आज मैं आपको फोटो में फेस को गोरा करना सिखाऊंगा तो यह देखिए फ्रेंट्स यह इसका बिफोर वाला इमेज और यह देखिए इसका आफ्टर वाला इमेज बिफोर आफ्टर बिफोर आफ्टर तो वीडियो को लास्ट तक देखना फ्रेंट्स वीडि अब देख सकते फ्रेंड्स यह फोट हो में जिसक्रीन है वो बहुत डार के फ्रेंड्स तो मैं अभी इसको गो्रा करके दिखाऊंगा फ्रेंड्स तो सबसे पहले आप एक new layer can click किज़े फ्रेंड्स यहां से मैं new layer debuted करता हूं यह आपे मरी निव लेयर आगे फ्रेंस आप वाइट वाइट कलर को साम जखिए फ्रेंस फोर ग्राउंड कलर में रखिए और आप इसको ब्रस टूल से इसको आप ब्रस टूल से कलर करेंगे फ्रेंस कुछ इस तरह अब इसको पूरा ब्रस टूल से फिल करेंगे फ्रेंस मैं थोड़ा ब्रस का साइज बड़ा लिटा फ्रेंस ताकि मैं जल्दी जल्दी इसको फिल करको करेंगे फ्रेंस आप इस बात के देहन रखिए कि कि आप हाडनेस को पूरा जीरो कर जीरो परसंट पर ला देंगे फ्रेंस तभी आप कि यह ब्रस चलाएंगे है कि इलिए फ्रेंस जैसे कि हमने पूरा या पर वाइट कलर फिल कर दिया है फ्रेंस इसके बाद हम लोग यहापर यह नॉर्मल को हम लोग कि सॉफ्ट लाइट में कर देंगे फ्रेंस या पर हम लोग सॉफ्ट लाइट स्लेक कर रहे हैं इसके बाद देखिए फ्रेंस यहापर आपको कलर स्कीन टोन में फरक नजर आ रहा होंगा फ्रेंस तो उसके बाद हम लोग यहाँ पे layer को हम layer mask लगाएंगे ओके layer mask लगाने के बाद हम 4 brown color में black color रखेंगे black color उपर रखेंगे और हम यहाँ पे brush tool में जाएंगे आप opacity 100% और flow को भी 100% रखेंगे और उसके बाद हमने जो white color feel किया है यह black color के साथ overlay कर रहा है eyebrows की उपर यह जो black eyebrows है हम उसका color वापस लाएंगे तो सबसे बहले हम brush में जाएंगे brush का size खोड़ा छोटा कर देता हूं और इसको ऐसे ऐसे paint कर दीजी और इसको ऐसे paint कर दीजी यह होने के बाद friends आप यहाँ से vibrance को select कीजिए और उसके बाद vibrance को थोड़ा बड़ा दीजी मैं 13 कर देता हूँ यहाँ पे और उसके बाद saturation को 5 कर देता हूँ ताकि यह color match हो जाए friends और उसके बाद friends मैं एक और बार curves लूँगा और curves के option पे मैं इसको थोड़ा सा नीचे कर देता हूँ friends ताकि इसका थोड़ा exposure थोड़ा कम हो जाए और इसके बाद friends हम लोग यह तीनो लेयर को select करेंगे friends यह curves one, vibrance और यह layer one को आप control दबाखें यह तीनो लेयर को select किज़े friends और उसके बाद हम यह तीनो लेयर का एक group बनाएंगे friends तो आप keyword में control जी प्रेस किज़े friends तो यह इसका एक group बन गया friends और इसके बाद friends हम यह पूरे group की opacity को करीब 90% तक कर देंगे friends तो यह देखिए तो अब यह perfect इसका skin का जो color है वो गोरा हो चुका है friends आप देख सकते हैं यहापे तो यह थी friends मेरी before वाली image और यह friends मेरी after वाली image before after before after तो यह देखा friends कैसे हमने एक black skin photo को गोरा किया है तो अगर वीडियो अच्छा लागी तो इसे like, share और चानल को subscribe जरूर करना friends और comment करके बताना कि आपको अगला वीडियो कौनसे topic पर चाहिए और हम कल मिलते हैं एक और नहीं वीडियो के साथ